हाई फ्रेंड्स GS4 Competition में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सुप्रसिद अभीनेता दिलीब कुमार साथ के बारे में और उसके बाद उनके हालत और बिगरती गई और अंतो गत्वा वो हमें इस दुनिया से छोड़ कर चले गए तो फ्रेंड्स हम लोग बात करते हैं दिलीब कुमार के कुछ उन पहलों के बारे में जो उनको एक खास सक्सियत के रूप में भाचान दिलाती है दिलीब कुमार का असली नाम मुहम्मद यूसुफ खान था उनका जन्म 11 दिसंबर 1922 को पाकिस्तान में हुआ था उन्हें हिंदी सिनेमा में दफ़स्ट खान के नाम से जाना जाता है और हिंदी सिनेमा में मेथट एक्टिंग का क्रेडिट उने ही जाता है हिंदी सिनेमा के जितने भी बेहतरीन एक्टर है उनको एड्मायर करते हैं उनके अभिने के कायल है दिलीब कुमार को ट्रेजडी किंग के नाम से भी जाना जाता है उनके बारा भाई बहन थे और वो तीसरे नंबर के थे 1934 में उनके पिता मुंबई आये थे और वहाँ पे अपना फलों का कारोबार अस्थापित करना चाहते थे दिलीब कुमार ने अपने एक्टिंग की सुरुवात 1944 में फिल्म ज्वार भाटा से की थे इसे बॉंबिट टॉकिज ने प्रोड्यूस किया था दिलीब कुमार साब ने पांच दसक तक बॉलिवड में काम किया और अपने फिल्मी कैरियर में उन्होंने पैसर से ज़्यादा फिल्मों में काम किया अगर दिलीब कुमार की पुरसकार और समान की बात करें तो उन्हें आठ फिल्म फियर आवार्ड मिल चुके हैं और मेडिया रिपोर्ट के माने तो उनको सबसे ज़्यादा आवार्ड जीतने के लिए गिनिस वर्ल्ड रिकॉर्ड में उनका नाम दर्द है दिलीब कुमार को साल 1991 में पद्व विभूशन से नवाजा गया था और 2015 में पद्व विभूशन से समानित किया गया था साल 1994 में उन्हें डारा सहाव फाल के आवार्ड से भी नवाजा गया था दिलीब कुमार सहाब 2000 से 2006 तक राज्य सबा के सदर से भी रह चुके हैं और 1998 में वो पहले ऐसे भारती नागरिक हैं जिनको पाकिस्तान के सर्वस्रिष्ट नागरिक सम्मान यानि निशान एमतियाज से भी सम्मानित किया था अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल GS4Competition को सब्सकाइब जरूर कीजिए धन्यवाद